अस्सलामुअलैकुम। हाय फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से हैं। तो आज मैं किचन में आ चुकी हूँ ब्रेकफास्ट के लिए। तो मैं Vegetables Sabzi और Poori बना रही हूँ। इसके लिए मैंने थोड़ी सी प्याज कट कर ली है, थोड़े से ग्रीन चिल्ली और हरा धनिया और थोड़ा सा टमाटर भी कट कर लेती हूँ। थोड़े से वेजिटेबल मैंने एक विजिल के लिए कुकर में रख लिए हैं और इधर मैं थोड़ा सा अदरक डाल रही हूँ। अब मैं चेक कर लेती हूँ कि विजिल आ चुकी है, ये गल चुका है कि नहीं। देखिए विजिल तो आ गई और हमारे Vegetables बॉयल हो चुके हैं। इसको मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। और उधर मैंने गोभी को साइड में एक बाउल में थोड़ा सा उबाल कर रख लिया है, उसको भी साइड में दिखा देती हूँ। ये देखिए मैंने कुकर क्लीन करके तड़के के लिए रख लिया है। अब मैं इसको देखिए गोभी हमारी बॉयल हो चुकी है और इधर कुकर में मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी। ऑयल गर्म होने के बाद एज यूजुअल जो मैंने मसाले उधर निकाले हैं उस सबको मैं फ्राई कर लेती हूँ। उधर थोड़े से मटर भी मैंने छील कर डाल लिए हैं बाउल में, इसको फ्राई कर लेती हूँ। बहुत टेस्टी और यम्मी बनेगा हमारा नाश्ता। प्याज फ्राई हो रही है। प्याज और अदरक को मैंने डाल लिया था, इसको थोड़ा सा फ्राई करके मटर को इसी में डालकर फ्राई करूँगी ताकि ये कच्चे हैं, मैंने इसको विजिल में नहीं लगाया तो मैं इसी में भून लेती हूँ। इसका गोभी का पानी भी निकाल लेती हूँ ताकि मैं कुकर में ऐड कर लूँ और इस Vegetables को भी मैं ऐड कर लेती हूँ। अगर, अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके सब्सक्राइब की वजह से हमें मोटिवेशन मिलेगा कि हम और वीडियोस बनाएं और हमारी वीडियोस और लोगों तक पहुंचेगी। तो मैंने सारे Vegetables डाल के मिक्स कर लिया था। इसी में मैं थोड़ा सा हल्दी, मिर्ची पाउडर, नमक डाला है। इसको वन मिनट भून के इसमें मैंने पानी ऐड कर लिया है। ये थोड़ा सा बॉयल हो जाए, मटर मैंने कच्चे डाले थे, जब तक वो बॉयल हो जाए इधर मैं आटा गूंद लेती हूँ। थोड़ा सा मैंने आटा डाला है, इसी में थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा ऑयल डालकर गूंद लेती हूँ। ऑयली फूड्स ज़्यादा नहीं बनाती हूँ घर पे, तो मैं कम ही डालती हूँ, ऑयल कम ही यूज़ करती हूँ। कभी-कभी Poori बनाती हूँ क्योंकि ये ऑयल में ही फ्राई होती है ना, इसलिए मैं ज़्यादा नहीं बनाती।
तो मेरा आटा भी रेडी हो रहा है। इसको अच्छे से गूंद लूँ। ये तो रेडी हो चुका है। इसको प्लेट रख के मैं साइड में रख लेती हूँ। और उधर हमारी सब्ज़ी भी गल चुकी है। देख लेती हूँ एक बार। इस सब्ज़ी की कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी होनी चाहिए, इसलिए मैंने वन स्पून कॉर्नफ्लोर मिक्स कर लिया है वाटर में, घोल के इसमें मिला लिया है, ताकि बहुत स्मूथ और टेस्टी बने। इसको थोड़ा सा पकाकर साइड में निकाल लेती हूँ। इसके बाद में पूरी के लिए स्टार्ट करूँगी। देखिए, ये तो एकदम मस्त लग रही है। यम्मी और टेस्टी Vegetables Sabzi sabzi बोलिए या फिर करी, जो भी नाम दे सकते हैं आप, मसाला तो नहीं है उसमें। तो इधर मैंने कढ़ाई रख लिया है और इधर छोटे छोटे करके मैं पूरी बेल लूँगी। अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। कढ़ाई भी गर्म हो चुकी है, इसमें मैं ऑयल ऐड कर लेती हूँ। जब तक यह ऑयल हीट हो जाए तब तक इधर मैं पूरी बेल लेती हूँ। एक एक करके बनाऊंगी तो देर हो जाएगा, इसलिए मैं तीन से चार पहले बेल के साइड में रख लेती हूँ कि हमें बनाने में इजी रहेगा। बच्चों को भी टाइम हो रहा है, थोड़ा सा फास्ट फास्ट कर लेती हूँ।
कैसी लगी वीडियो और हमारी रेसिपी कमेंट कीजिए।
ये देखिए, मैंने सारे बेल कर साइड में रख लिए हैं।
बच्चों का लंच बॉक्स भी प्रिपेयर करना है अभी। पहले मैं नाश्ता खिला के उनको स्कूल को भेज देती हूँ ताकि वो स्कूल को जल्दी से खाकर निकल जाए और मैं आफ्टरनून के लिए प्रिपेयर करूँगी। देखिए हमारा तेल भी गर्म हो चुका है। अब मैं एक एक करके तल लेती हूँ। ये मैंने डाल लिया। देखिए कितनी अच्छी तरह से फूल रही है पूरी, गोल गोल पूरी तो पक चुकी और भी इसी तरह से तल लेती हूँ। ये भी फूल गई। फूली हुई पूरी हर बच्चों को पसंद है तो बच्चे खुशी खुशी से खा लेते हैं। तो पूरियाँ तो रेडी हो चुकी हैं। अगर वीडियो रेसिपी पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये देखिए ये पूरी भी अच्छे से फूल गई, इसको भी निकाल लेती हूँ। ये देखिए मैंने निकाल ली गोल गोल छोटी सी पूरियाँ। इसको अब मैं सर्व भी कर देती हूँ ताकि बच्चे जल्दी से खाकर स्कूल को निकल जाएं, इसलिए मैं पहले बच्चों को दे देती हूँ। देखिए हमारा नाश्ता रेडी हो चुका है, गोल गोल पूरियाँ। अगर रेसिपी वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching friends.